ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। Srimad Bhagavatam. ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। Srimad Bhagavatam दूसरा कैंटो, सातवां अध्याय और दसवां श्लोक हम सुन रहे हैं ब्रह्मा जी के द्वारा नारद मुनि को दी गई शिक्षा, जिसमें नारद जी को ब्रह्मा जी बता रहे हैं कि कैसे अलग अलग अवतार भगवान के आए, कैसे कृष्ण एक ही हैं लेकिन वो किस प्रकार अलग अलग अवतार बनाते हैं। हम्म? तो उन अवतारों के बारे में हम चर्चा करते, हमने कुछ अवतार अभी तक सुने, आज आगे के अवतार हम सुनते हैं। श्लोक संख्या दस। नाभे रसा वृषभ आस सुदेवी सुनु, यो वै चचार समुद्र दग जड़ योग चर्याम। यत पार महंस्यम ऋषया पदम आमनन्ति स्वस्थः प्रशांत करना परिमुक्त संगा। राजा नाभि की पत्नी सुदेवी के पुत्र के रूप में भगवान प्रकट हुए और ऋषभ देव कहलाए। इन ऋषभ देव की कथा हम Srimad Bhagavatam में आगे सुनेंगे, किस प्रकार इनके सौ पुत्र हुए, जिसमें से इक्यासी पुत्र ब्राह्मण बने, अव्वल दर्जे के ब्राह्मण बने, नौ पुत्र परमहंस बने। हाँ, परिव्राजकाचार्य जैसे इधर उधर जाकर भगवान की चर्चा करने वाले, प्रचार करने वाले, और बाकी भक्त क्या बने, बाकी जो बच्चे थे क्या बने, वो राजा बने। यानी कि दस भक्त, दस पुत्र उनके दिव्य, मतलब बहुत ही चरित्रवान राजा बने, जिनमें सबसे बड़े थे भरत महाराज। और किस प्रकार भरत महाराज जानते हैं आप कितने फेमस हुए बाद में जड़ भरत के रूप में, तो वो भी बहुत अच्छे भक्त थे। तो इस प्रकार राजा जो ऋषभ देव हैं भगवान के अवतार थे। हाँ, तो अपने मन को समदर्शी बनाने के लिए उन्होंने जड़ योग साधना की। इस अवस्था को मुक्ति का सर्वोच्च सिद्ध पद भी माना जाता है, जिसमें मनुष्य अपने में ही स्थित रहकर पूर्ण रूप से संतुष्ट रहता है। तो ऋषभ देव की शिक्षाएं बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, जो कि Srimad Bhagavatam में हम सुनते हैं, जिसमें वो अपने बच्चों को दिव्य तपस्या करने को बोलते हैं, जो कि हम भागवतम में बहुत डिटेल में सुनेंगे। तो ये ऋषभ देव के रूप में भगवान आए, इन्होंने भी अद्भुत काम किए। ऐसा सुनते हैं हम कि ऋषभ देव के रूप में उन्होंने बिल्कुल सब कुछ त्याग दिया और एक अजगर की भांति पड़े रहे, वहीं पर मल त्याग दिया। इतना वैराग्य उन्होंने दिखाया और उसी मल में रहे। लेकिन उस मल में खास बात यह थी कि कई मीलों तक उस मल की सुगंध आती थी, क्योंकि भगवान के शरीर में मल हो ही नहीं सकता है। तो ये कथाएं हम आगे सुनेंगे, लेकिन यहाँ पर संक्षेप में उन्होंने बताया गया। फिर बताते हैं कि सत्रे मम आस भगवान हया शीर्षा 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 अथ साक्षात सह यज्ञ पुरुषा तपनीय वर्णा छंदमया मख मया अखिल देवतात्मा वाचः बभूव उशती स्वस स्वसतः अस्य नस्तः। मेरे यानी कि ब्रह्मा, मेरे द्वारा संपन्न यज्ञ में भगवान हयग्रीव अवतार के रूप में प्रकट हुए। <clears throat> वे साक्षात यज्ञ हैं और उनके शरीर का रंग सुनहला है।
वे साक्षात वेद भी हैं और समस्त देवताओं के परमात्मा हैं। जब उन्होंने श्वास ली तो उनके नथनों से समस्त समस्त मधुर वैदिक स्त्रोतों की ध्वनि प्रकट हुई। हम्म, इस प्रकार से भगवान के श्वास लेने से भी आ, वेदों की ध्वनि निकलती है। हम सुनते हैं <clears throat> किस प्रकार से गरुड़ देव, हाँ श्रील प्रभु बताते हैं कि कर्दम मुनि के प्रसंग में कि जब गरुड़ देव भगवान को लेके आए और जब उड़ते हुए आए तो उनके पंखों की फड़फड़ाहट से वेदों का सार निकल रहा था, वेदों की ध्वनि निकल रही थी, हरे कृष्ण मंत्र निकल रहा था। इस प्रकार से हाँ तो भगवान यहाँ पर हयग्रीव अवतार के रूप में प्रकट हुए हैं। हम्म, हम कहते हैं राम कृष्ण हयग्रीव, हयग्रीव के रूप में भगवान प्रकट हुए। इनके शरीर का रंग सुनहला था। उसके बाद मत्स्य अवतार की बात करते हैं। मत्स्य युगा अंत समये मनुना उपलब्ध शोम शोणिमय निखिल जीव निकाय केतः विसंसितान <clears throat> उरुभय सलिले मुखात मे आदाय तत्र विजहार वेद मार्गान। कल्प के अंत में भावी वैवस्वत मनु सत्यव्रत देखेंगे कि मत्स्य अवतार के रूप में श्री भगवान पृथ्वी पर्यंत सभी प्रकार के जीवात्माओं के आश्रय हैं। ये मत्स्य अवतार भी हम सुनेंगे Srimad Bhagavatam में, कैसे भगवान एक छोटी सी मछली बन के आते हैं सत्यव्रत राजा के आ, <clears throat> घर में, एक छोटे से जार में जिसमें मछली रखते हैं, उसमें वो मछली को रखा जाएगा और वो मछली अचानक से इतनी बड़ी हो जाएगी कि जार में फंस जाएगी ऐसे, और वो चिल्लाएगी मुझे जगह दो, मुझे जगह दो, मुझे बड़ी जगह दो। <clears throat> उसके लिए बड़ी जगह ढूंढी जाएगी, बड़ा पॉट रखा जाएगा और वो बड़े पॉट में आराम से तैरेगी। लेकिन थोड़ी देर में देखेंगे वो कहेगी मुझे जगह चाहिए, मुझे जगह चाहिए, वो पूरी बड़ी हो जाएगी और बड़ी होते होते <clears throat> वो तालाब को, तालाब में भी फंस जाएगी, नदी में भी फंस जाएगी, अंत में उसको समुद्र में डाला जाएगा। वो मछली इतनी बड़ी हो जाएगी कि बाद में वो पूरे संसार में प्रलय के समय पर संसार में जो ज़रूरी चीज़ें हैं उनकी रक्षा करेगी। सत्यव्रत <clears throat> राजा को बताएगी कि तुम कल इतने समय पे प्रलय होगी, तुम्हें सभी इंपॉर्टेंट जीवों को, ताकि सृष्टि की रचना आगे की जा सके, एक बोट में रखना है और मेरे पीछे पीछे चलना है। उस बोट को खींच के ले जाएगी ये मत्स्य अवतार, भगवान का अवतार। हम्म? तो इस प्रकार से, और इस जल के प्रलय को देखकर ब्रह्मा जी के मुंह से डर के मारे वेद गिर जाएंगे और उन वेदों की रक्षा करेंगे ये मत्स्य अवतार। तो इस प्रकार से यहाँ कल्प के अंत में भावी व्यवस्था यहाँ बता रहे हैं किस प्रकार से भगवान मत्स्य अवतार लेंगे। फिर उसके बाद बता रहे हैं <clears throat> बहुत ही सुंदर लीला।
जो आप लोगों ने बहुत बार सुना है इसके बारे में, समुद्र मंथन। क्षीरा उदधो अमर दानव यूथ पाना, उन्मत्ता उन्मत्तताम अमृत लब्धय आदिदेव। पृष्ठेन कच्छप वपु विदधार गोत्रम, निद्राक्षण आद्रि पर परिवर्त कषाण कंटू। तब आदि भगवान मथानी की तरह उपयोग में लाए जा रहे मंदराचल पर्वत के लिए धुरी के रूप में कच्छप रूप में अवतरित होंगे। हम्म, कच्छप रूप, एक कछुए का रूप। जब समुद्र मंथन किया गया तो मंदराचल पर्वत को किसी तरह से उठा के लाया गया। बहुत मुश्किल काम था इसको उठा के लाना, क्योंकि इतने बड़े समुद्र को मथने के लिए मथनी कहाँ से लाएं? हम्म, मथने की जरूरत है कि नहीं समुद्र के पानी को मथने के लिए? तो इतना भयंकर समुद्र, उसके लिए हमें क्या लाए, मंदराचल पर्वत को बीच में रख दिया गया। अब मंदराचल पर्वत को हिलाया गया, हम्म, देवता और वासुकी को बीच में लपेटा गया, एक तरफ देवता एक तरफ असुर खींच रहे हैं। अब खींचते खींचते क्या हुआ, किसी चीज को ऐसे ऐसे करोगे तो नीचे धरती को छेद कर देगा ना वो, और नीचे चला जाएगा। तो वो नीचे जाने लगा। अब जब नीचे चला जाएगा तो कैसे उसको मथेंगे, इसलिए उसको नीचे जाने से रोकने के लिए भगवान कच्छप रूप में उसके नीचे चले गए और अपनी पीठ पे उसको ले लिया। सोचिए, अब उसकी, उनकी पीठ पे रगड़, हम्म, ऐसे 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 करके मंदराचल पर्वत उस कच्छप अवतार के ऊपर रगड़ मार रहा है। और बताते हैं कि भगवान कच्छप अवतार में इतने विशाल थे कि उनको ऐसा लगता था कि मानो हम जब सो रहे होते हैं ना कई बार, जैसे हम बचपन में कहते थे मम्मी पीठ पे खुजली कर दो, मम्मी पीठ पे मम्मी खुजली कर रही है, हम सो रहे हैं। <laughs> तो कछुए को ऐसा लगता है कि उनकी पीठ पे कोई खुजा रहा है और वो आराम से सो जाते हैं। तो इस प्रकार से कितने दिव्य और शक्तिशाली हो सकते हैं भगवान। देवता तथा असुर अमृत निकालने के उद्देश्य से मंदराचल को मथरा, मथानी बनाकर क्षीर सागर का मंथन कर रहे थे। यह पर्वत आगे पीछे घूम रहा था, जिसे भगवान कच्छप की पीठ पर रगड़ पड़ रही थी। तब वह अघजगी निद्रा में थे, खुजलाहट का अनुभव कर रहे थे, उनकी पीठ रगड़ी जाने लगी। हम्म। उसके बाद <clears throat> क्या होता है, भयानक अवतार। ये तो बड़ा दया वाला अवतार था, भयानक अवतार। त्रैपिष्टप उरुभयः सह नृसिंह रूपम कृत्वा भ्रमत भ्रूकुटी दृष्ट कराल वक्रतम दैत्या इंद्रम आशु गदया अभिप अभिपतंतम आरा अभिपतंत अरात अरात उरौ निपात्य विददार नखै स्फुरंतम। श्री भगवान ने देवताओं के अदम्य भय को मिटाने के लिए नरसिंह देव का अवतार ग्रहण किया। ये कथा भी हम सुनेंगे Srimad Bhagavatam में आगे सप्तम स्कंद में कि किस प्रकार से ब्रह्मा जी से इन्होंने वर पाया। हम्म? हिरण्यकश्यपु ने ब्रह्मा जी से वर पाया कि मैं किसी भी इंसान से न मरूं, ना किसी देवता से मरूं।
ब्रह्मा जी की क्रिएशन में किसी चीज से ना मरूं, हम्म? ना मैं घर के बाहर मरूं, ना अंतर मरूं, ना दिन में मरूं, ना रात में मरूं। इस प्रकार से उन्होंने कई सारे अवतार मांगे, किसी तरह से अमरता होने का अवतार मांगा और ब्रह्मा जी ने दे दिया। ब्रह्मा जी जानते थे कि भगवान के लिए कुछ भी असंभव नहीं है और इसलिए भगवान ने ब्रह्मा जी की किसी भी क्रिएशन, भगवान ब्रह्मा जी की क्रिएशन में नहीं आते हैं, इसलिए नरसिंह भगवान ने मारा। ना तो वो मनुष्य थे, ना वो जानवर थे, ना घर के अंदर मारा, ना बाहर मारा। दहलीज पर अपने जांग पे रखकर अपने नाखूनों से उसका पेट फाड़ डाला। और जो ऐसे व्यक्ति को जो भगवान को ललकार रहा था, उस समय उनकी बाहें क्रोध से फड़क रही थी भगवान की, और दांतों के कारण उनका मुख भयानक लग रहा था। फिर क्या हुआ? अंतः सरसी उरुबलेन पदै गृहीत ग्राहेण <clears throat> यूथापति अंबुज हस्त आर्त आह इदम आदि पुरुष अखिल लोकनाथ तीर्थ श्रव श्रव श्रवण मंगल नाम ध्येय। अत्यंत बलशाली मगर के द्वारा अब नेक्स्ट अवतार में देखते हैं कि एक मगरमच्छ है जो नदी के भीतर एक हाथी का पांव पकड़कर खींचे जा रहा है, हम्म? और हाथियों का नायक बड़ी पीड़ा में है। अचानक से हाथी के नायक को भगवान की याद आती है और उस कष्टप्रद अवस्था में वो अपनी सूंड से एक पानी में उग रहे कमल को तोड़ता है, भगवान को संबोधित करता है और भगवान के लिए बहुत सुंदर प्रार्थनाएं करता है। हे आदि भोक्ता, ब्रह्मांड के स्वामी, हे उद्धारक, हे तीर्थ के समान विख्यात, आपके पवित्र नाम जो जपे जाने योग्य है, उनके श्रवण मात्र से सभी लोग पवित्र हो जाते हैं। इस प्रकार से वो बोलता है। हम्म? और फिर तो भगवान की प्रार्थना, ये बहुत ही अच्छी प्रसंग है। अगेन ये भी हम आगे सुनेंगे Srimad Bhagavatam में, आ, गज, गजेंद्र कथा, जो कि बहुत ही प्यूरिफाइंग है, जो हमें दिखाती है कैसे हम लोग कितने भी शक्तिशाली हो जाएं, कितना भी इंद्रिय तृप्ति कर लें, लेकिन हमारी मृत्यु कभी भी आ सकती है, किसी भी सेकंड में आ सकती है, इंद्रिय तृप्ति के बीच में आ सकती है। वो हथनियों के साथ आनंद ले रहा था पानी के अंदर, हाँ, और किस तरह से हमें ये भी सिखाती है कि हम कितने भी शक्तिशाली हो, यदि हम अपनी नेचुरल हैबिटेट में, अपनी नेचुरल जगह में नहीं है, तो हम कमज़ोर पड़ जाते हैं। जैसे मछली कितनी भी बड़ी हो, यदि पानी से निकाल दें तो वो मर जाती है। विशाल मछली, शार्क मछली को भी पानी से निकाल के फेंक दिया जाए तो वो इंसान को मार नहीं पाएगी, जो शार्क मछली इतनी खतरनाक होती है पानी के अंदर। उसी तरह से हम भी जीवात्मा रूप में बहुत शक्तिशाली हैं। हमने आज बड़े-बड़े बॉम्ब बना लिए हैं, एरो एयरक्राफ्ट बना लिए हैं, लेकिन हम अपनी नेचुरल जगह पे नहीं हैं जो कि स्पिरिचुअल जगत है। इसलिए हम यहाँ पे नहीं रह पाएंगे, संकट में आ ही जाएंगे। भगवान उसकी रक्षा करते हैं। क्या होता है तभी? श्रुत्वा हरितम अरण अर्थिनम अप्रमेय चक्र आयुध पतक राज भुज अधिरूढ़ चक्रेण नक्रवदनम विनीपाटया तस्मात् हस्ते प्रगृह भगवान कृपया उज्जहार। हाथी की पुकार सुनकर श्री भगवान को लगा कि उसे उनकी अविलंब सहायता करनी चाहिए, क्योंकि हाथी घोर संकट में भगवान को पुकार रहा है। तब पक्षीराज गरुड़ के पंखों पर आसीन होकर भगवान अपने आयुध चक्र से सज्जित होकर वहां पर आए।
पक्षीराज गरुड़ के ऊपर भगवान बैठ के आते हैं, गरुड़ की उसकी गजेंद्र की मदद करने के लिए उनके हाथ पे चक्र होता है और हाथी की रक्षा करने के लिए वो चक्र को छोड़ते हैं, जो मगरमच्छ के मुंह को काट के खंड खंड कर देता है और हाथी की सूंड से पकड़ कर उसे बाहर पानी से निकालते हैं। हम्म? हाथी की सूंड से पकड़कर उसे बाहर निकाल देते हैं और उसकी रक्षा करते हैं। तो इस प्रकार से भगवान ये कथा, ये सब बहुत ही एक एक श्लोक में कथाएं बता रही गई, अवतार को बताया गया कौन कौन से अवतार लिए, लेकिन ये कथाएं Srimad Bhagavatam में बहुत डिटेल में आएंगी और हमारा ज्ञान बढ़ाएंगी और भक्ति बढ़ाएंगी। जयायान गुणै अवरज अपि अदितै सुतानाम लोकान विचक्रमे इमाम यत अथ अधियज्ञ क्षमाम वामनेन जगृहै त्रिपद छलेन यज्ञाम ऋते पथि चरण प्रभुभी न चाल्य। भगवान समस्त भौतिक गुणों से परे होते हुए भी अदिति के पुत्रों, आदित्यों के गुणों से कहीं बढ़कर थे। एक और अवतार की बात हो रही है, वे अदिति के सबसे कनिष्ठ पुत्रों के रूप में प्रकट हुए। हम्म, अदिति के सबसे छोटे पुत्र के रूप में आए, क्योंकि उन्होंने ब्रह्मांड के समस्त ग्रहों को पार किया, अतः वे पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान हैं। उन्होंने तीन पग भूमि मांगने के बहाने बलि महाराज की सारी भूमि ले ली। उन्होंने याचना इसलिए की क्योंकि बिना याचना के सन्मार्ग पर चलने वाले से कोई उनकी अधिकृत संपत्ति नहीं ले सकता। हम्म, भगवान ने रूल्स को भी फॉलो किया। <laughs> तो भगवान से बड़ा कौन छलिया हो सकता है वास्तव में। लेकिन भगवान का छलना भी इतना मधुर है जैसा कि इस लीला में, इस लीला में भगवान एक तरह से बलि महाराज को छल लेते हैं। अब कई लोग कहते हैं ऐसे कैसे हम भगवान छल कैसे सकते हैं, लेकिन वास्तव में बलि महाराज भगवान को सब कुछ दे देते हैं। शुक्राचार्य के मना करने पर भी उनके गुरु मना करते हैं कि मत करो, ये विष्णु है, हाँ, गड़बड़ कर देगा। लेकिन भक्त भगवान को समस्त कुछ देने के लिए तैयार रहता है। भक्त कभी नहीं सोचता कि मेरे साथ भगवान ने क्या किया, हुँ? क्या ठीक करा मेरे साथ, क्यों मैं भगवान को क्यों दूं, क्यों मैं अपनी तिजोरी में ना रखूं, क्यों ना मैं इसकी उसको खाऊं नहीं, पीऊं नहीं, क्यों मैं दे दूं सब कुछ। लेकिन यहाँ बलि महाराज के एग्जाम्पल से हमें दिखता है कि बलि महाराज ने अपना सब कुछ दे दिया। उन्होंने प्रॉमिस तीन पक्की जमीन के लिए किया था। ऐसा हो सकता था कि बलि महाराज एक यूनिवर्सल कोर्ट में चले जाते, हाँ, एक केस डाल देते वामन देव के ऊपर, जज साहब ये देखिए, ये बौने के रूप में ब्राह्मण मेरे से तीन पग जमीन मांगता है, क्या इसकी इंटेंशन सही थी? क्या ये केवल जमीन मांगना चाहता था तीन पग? मैंने दानी होते हुए इसकी मदद करने के लिए इसको तीन पग भूमि दी, इसने सारा संसार नाप दिया, क्या ये सही बात है? आप भी कोई भी सोचेगा तो यही कहेगा ये तो गलत बात है, इंटेंशन में प्रॉब्लम है। लेकिन भगवान का जैसा हमने बोला छलना भी बड़ा प्रिय होता है। उन्होंने बलि महाराज को तुरंत आशीर्वाद दिया, हे बलि तुमने मुझे सर्वस्व दे दिया है, सब कुछ दे दिया, मैं तुम्हें आशीर्वाद देता हूँ। क्या आशीर्वाद देता हूँ? मैं तुम्हें आशीर्वाद देता हूँ कि तुम बिल स्वर्ग, बिल स्वर्ग, हम्म, जो कि नीचे के लोगों का स्वर्ग बेसिकली, जो कि इतना ऑपुलेंट है, बताते हैं कि जो हम जो ऊपर देवताओं का स्वर्ग है उससे भी ज़्यादा ओपुलेंट है, वहाँ का राजा बनाया। तुरंत आज से तुम वहाँ के राजा हो, नंबर वन। नंबर टू, मैं तुम्हारे राज्य की रक्षा खुद पहरेदार बन के करूँगा। आपने कथा सुनी होगी, एक बार रावण इस प्रकार से वहाँ पे पहुँचा था तो हाँ, वामन देव ने उसको एक लात मारी थी वहाँ पे रक्षा करते हुए, और उससे वो सीधा वहाँ से उड़ता हुआ लंका पहुँचा था। तो ऐसा साक्षात में सच मायने में मतलब उन्होंने वहाँ पे गार्ड बने। गार्ड जानते हैं हम, गार्ड, वॉचमैन। तो Krishna became the watchman of Bali. और तीसरा, यही नहीं, खत्म नहीं होता यहाँ पर, तीसरा वरदान दिया कि तुम जो है अगले स्वर्ग के राजा बनोगे, इंद्र के बाद, इस पुरंदर के बाद। तो इस प्रकार से भगवान पहले परीक्षा लेते हैं, हम जब उनको सर्व, सर्वस्व सौंप देते हैं, उसके बाद भगवान भी सब कुछ खोल देते हैं। तो यहाँ बहुत ही सुंदर लीला में उन्होंने ऐसा किया। हाँ, वामन रूप के रूप में भगवान प्रकट हुए। उसके बाद <clears throat> न अर्थ बले अयम उरुक्रम पाद शौचम आपः शिखा धृतवतः विभूद अधिपत्यय वै पति श्रुतम ऋतिन चिकीर्षत अन्यत आत्मानम अंग मनसा हरये अभिमेने। अपने सिर पर भगवान के कमल पाद प्रक्षालित जल को धारण करने वाले बलि महाराज ने अपने गुरु द्वारा मना किए जाने पर भी अपने वचन के अतिरिक्त मन में अन्य कुछ धारण नहीं किया, क्योंकि उन्होंने कहा मैंने इस ब्राह्मण को वचन दिया है, अब चाहे मेरे साथ जो मर्जी करे। हाँ, राजा ने भगवान के तीसरे पग को पूरा करने के लिए अपना शरीर भी समर्पित कर दिया। जब भगवान ने दो पदों से सारा जगत को नाप दिया तो तीसरे पग के लिए भगवान ने बोला अब मैं कहाँ रुकूं, तुमने प्रॉमिस किया था तीसरा जगह, अब अगर तुम वचन पूरा नहीं करोगे तो तुम्हें दंडित किया जाएगा। उन्होंने कहा मैं अपने आप को आपको देता हूँ। हम्म? और उसके बाद में बलि महाराज को बंदी बना लिया गया। एनीवे वो कथा है, हम सुनेंगे उसको। तो यहाँ बताने कि राजा ने, राजा को मना किया गया, यानी कि ऐसा व्यक्ति आकर हमें कोई भी व्यक्ति संसार में भगवान से दूर जाने को कहता है, फिर वह चाहे कोई भी क्यों ना हो, हाँ, उसकी बात मानने की कोई आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर यही बता रहे हैं कि बलि महाराज ने अपने गुरु द्वारा मना किए जाने पर भी हाँ, अपने मन के वचन के अतिरिक्त कुछ नहीं किया, क्योंकि वो वचन दे चुके थे भगवान को। हाँ, ये बताया जा चुका था कि साक्षात नारायण है। राजा ने भगवान के तीसरे पग को अपने शरीर पर रखने को कहा। ऐसे महापुरुष के लिए अपने बाहुबल से जीते गए स्वर्ग के साम्राज्य का भी कोई महत्व नहीं था। बलि ने देवताओं को प्रॉपर युद्ध में हरा के, हाँ, छल से नहीं, प्रॉपर युद्ध में हरा के स्वर्ग के राजा बने थे, लेकिन वही राज्य उन्होंने भगवान के आगे न्यौछावर कर दिया। यानी कि बड़ी गाड़ी खून से कमाई हुई धन को जब हम भगवान में लगाते हैं तो उससे बड़ा प्रेम पैदा होता है। देखिए, हम जितनी बहुमूल्य वस्तु अपनी देते हैं उसी से पता चलता है ना, प्रेम प्रेम बहुमूल्य का मतलब केवल पैसे से नहीं होता है, जिस चीज़ से हमें लगाव है, यदि उस चीज़ को हम भगवान की सेवा में लगाते हैं तो उससे ही पता चलता है कि हमें कितना भगवान से प्रेम है। तो इस प्रकार से इन्होंने अपना जो भी कमाया था वो सब कुछ भगवान में, भगवान की सेवा में लगा दिया। और इस प्रकार भगवान के ये अवतार के बारे में बहुत ही डिटेल में ब्रह्मा जी ने बताया। लेकिन ध्यान रखिए, ये अवतार समस्त अवतार नहीं है। हम भागवत में ही सुनेंगे कि ये जो अवतार के बारे में बताया है, ये भगवान के केवल कुछ ही अवतार हैं। भगवान के ऐसे अनेक अनंत अवतार हैं। हमेशा वो अवतार लेते रहते हैं, नई नई लीलाएं करते रहते हैं। इसमें से कुछ विशेष अवतारों के बारे में ब्रह्मा जी ने नारद मुनि को बताया। आगे ये ज्ञान कंटिन्यू रहेगा और इस आनंद में हम डूबते रहेंगे। श्रील प्रभुपाद की जय। ग्रंथराज Srimad Bhagavatam.